Hello, I welcome you all on the engineer Sahil ka Gyan YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे प्रायोरिटी शेड्यूलिंग के बारे में। तो प्रायोरिटी शेड्यूलिंग का मतलब क्या होता है कि इसमें है ना, a priority is associated with each process. इसका मतलब क्या होता है, प्रायोरिटी होती है जितनी भी प्रोसेस आती है ना उनके साथ में प्रायोरिटी ऐड होती है और जो सीपीयू है उस प्रोसेस को अलोकेट किया जाता है जिसकी प्रायोरिटी हाईएस्ट होती है। जिसकी प्रायोरिटी हाईएस्ट होगी सीपीयू उसको अलोकेट कर दिया जाएगा। और अगर दो प्रोसेस की प्रायोरिटी सेम होगी, फॉर एग्जांपल P1 और P2 की प्रायोरिटी सेम हुई तो प्रोसेस तो ना सीपीयू किसको अलोकेट होगा, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व के ऑर्डर में जो प्रोसेस आई है ना उसको अलोकेट होगा। इसका मतलब ये है कि अगर P2 process पहले आई है तो सीपीयू किसको अलोकेट होगा, P2 process को। और अगर P1 process पहले आई है तो सीपीयू किसको अलोकेट होगा, P1 process को। तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो प्रायोरिटी शेड्यूलिंग है ना उसमें जो प्रोसेस का जो अराइवल टाइम है या फिर हम बात करें जो बर्स्ट टाइम है ना उसकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं होती है, क्योंकि जो भी प्रोसेस है वो एग्जीक्यूट किसके अकॉर्डिंग हो रही है, प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग हो रही है। और ये जो प्रायोरिटी शेड्यूलिंग है इसके दो मोड होते हैं। पहला मोड है इसका non preemptive non preemptive mode है और जो सेकेंड मोड है उसका वो होता है प्रीएम्प्टिव। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रायोरिटी शेड्यूलिंग के नॉन प्रीएम्प्टिव मोड। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रायोरिटी शेड्यूलिंग के नॉन प्रीएम्प्टिव मोड के बारे में। तो देखो ये एग्जांपल है इसका प्रायोरिटी शेड्यूलिंग का, जिसमें पांच प्रोसेस गिवन है, उनके अराइवल टाइम गिवन है और बर्स्ट टाइम गिवन है। यहाँ पे प्रायोरिटी एडेड है सब प्रोसेस के साथ में। जो P1 process उसकी प्रायोरिटी है टू, P2 process की थ्री, P3 की फोर, P4 और P5 की फाइव प्रायोरिटी है। यहाँ पे हायर द नंबर का मतलब क्या हो गया कि उसकी प्रायोरिटी कैसी होगी, हाईएस्ट होगी। तो देखो इसका कॉन्सेप्ट क्या है इसका कि जब भी कोई भी प्रोसेस रेडी क्यू के अंदर आती है ना तो उस न्यूली अराइव्ड प्रोसेस की जो प्रायोरिटी है वो उस उस प्रोसेस से कंपेयर की जाती है जो प्रोसेस रन कर रही है। तो जो प्रिमिटिव है, जो प्रिमिटिव मोड है वो तो क्या करेगा कि अगर प्रोसेस रन कर रही है और जो न्यूली जो न्यूली प्रोसेस आई है उसकी प्रायोरिटी रनिंग प्रोसेस से ज़्यादा होगी तो क्या करते हैं कि जो प्रोसेस रन कर रही है ना वो प्रिएम्प्ट हो जाएगी और हाईएस्ट प्रायोरिटी की जो प्रोसेस है ना वो रन करने लग जाती है। लेकिन नॉन प्रिमिटिव मोड के अंदर क्या होता है कि अगर हाईएस्ट प्रायोरिटी की प्रोसेस आती है तो वो जो प्रोसेस है वो क्या होगा, सिंपली क्या होगा, वो रेडी क्यू के हेड पर आ जाएगी, यानी कि रेडी क्यू के टॉप पर आ जाएगी और जो प्रोसेस रन कर रही है वो जब तक कंप्लीट नहीं होगी तब तक वो एग्जीक्यूट होती है। तो अब हम बात कर रहे हैं इसमें सबसे पहले नॉन प्रिमिटिव मोड के बारे में। तो तो नॉन तो प्रायोरिटी शेड्यूलिंग के नॉन प्रिमिटिव का सबसे पहले हम गैंट चार्ट बनाते हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले अराइवल टाइम जीरो, जीरो पे कौन सी प्रोसेस आई, देखो सबसे पहले अराइवल टाइम किसका है, P1 का है, P1 process आ गई और इसकी प्रायोरिटी कितनी है, टू है। अब ये सिंगल प्रोसेस ही है और इसका बर्स्ट टाइम कितना है, फोर। तो ये कितने टाइम तक एग्जीक्यूट हुई, फोर सेकंड तक एग्जीक्यूट हुई। तो फोर सेकंड तक देखो सारी की सारी प्रोसेस P5 तक आ चुकी है। इसके बाद में देखेंगे कि जो प्रायोरिटी है, सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी फोर सेकंड तक किसकी है? यहाँ पे पी फोर है और पी फाइव है, दोनों की प्रायोरिटी क्या है? हाईएस्ट है। तो P two P three execute नहीं होगी, पहले पी फोर और पी फाइव में से प्रोसेस एग्जीक्यूट होंगी क्योंकि इनकी प्रायोरिटी क्या है? हाईएस्ट है और दोनों की प्रायोरिटी इक्वल है। तो कैसे आएगा? फर्स्ट कम फर्स्ट ऑर्डर में जो प्रोसेस आई है वो सबसे पहले एग्जीक्यूट होगी। तो सबसे पहले कौन सी प्रोसेस आई है? पी फोर प्रोसेस आई है। तो पी वन के बाद में अब एग्जीक्यूट होगी पी फोर, और पी फोर कितनी देर के लिए एग्जीक्यूट होगी? फाइव सेकेंड के लिए। तो यहाँ पे नाइन आ गया। इसके एग्जीक्यूट होने के बाद में हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी है? पी फाइव की है। फिर कौन सी एग्जीक्यूट होगी? पी फाइव एग्जीक्यूट होगी और उसका बर्स्ट टाइम कितना है? टू, नाइन में टू ऐड करेंगे तो इलेवन। इसके बाद में ये प्रोसेस एग्जीक्यूट हो गई, ये प्रोसेस एग्जीक्यूट हो गई, ये प्रोसेस एग्जीक्यूट हो गई। उसके बाद में उसके बाद में पी थ्री प्रोसेस है जिसकी प्रायोरिटी कितनी है? फोर है, और यहाँ पे पी टू प्रोसेस है उसकी प्रायोरिटी है थ्री। तो हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी है? पी थ्री की है। तो पी फाइव के बाद में पी थ्री एग्जीक्यूट होगी और पी थ्री कितनी देर के लिए एग्जीक्यूट होगी? वन के लिए, ट्वेल्व आ गया यहाँ पे। और लास्ट में पी टू प्रोसेस एग्जीक्यूट होगी और पी टू प्रोसेस कितनी देर के लिए एग्जीक्यूट होगी? थ्री के लिए, यहाँ पे आ गया फिफ्टीन। तो ये इसका बन गया गैंट चार्ट। गैंट चार्ट बनने के बाद में अब हम कैलकुलेट करेंगे टर्न अराउंड टाइम और वेटिंग टाइम। जो टर्न अराउंड टाइम है उसका फॉर्मूला होता है, जो टर्न अराउंड टाइम है उसका फॉर्मूला होता है completion time minus arrival time, और वेटिंग टाइम का फॉर्मूला होता है T A T minus burst time. तो देखते हैं ये जो, तो ये प्रोसेस पी वन है, पी वन का कंप्लीशन टाइम कितना है यहाँ पे देखेंगे, पी वन का कंप्लीशन टाइम है फोर और पी वन का अराइवल टाइम है जीरो, तो four minus zero T A T क्या आएगा? फोर आएगा। उसके बाद में पी टू प्रोसेस है, पी टू प्रोसेस का कंप्लीशन टाइम कितना है? फिफ्टीन और अराइवल टाइम कितना है? वन, तो फिफ्टीन माइनस वन कितना होगा? फोर्टीन। तो यहाँ पे टी ए टी कितना आ गया? फोर्टीन आ गया। इसके बाद में पी थ्री प्रोसेस का कंप्लीशन टाइम कितना है? ट्वेल्व, कितना है? ट्वेल्व है, तो ट्वेल्व माइनस टू कितना आया? टेन, तो टी ए टी कितना आ गया? टेन आ गया। उसके बाद में पी फोर प्रोसेस है, पी फोर प्रोसेस का कंप्लीशन टाइम कितना हो गया? नाइन, नाइन माइनस इसका अराइवल टाइम करेंगे थ्री, तो कितना आएगा? सिक्स आएगा। उसके बाद में पी फाइव प्रोसेस है, उसका कंप्लीशन टाइम कितना है? इलेवन और इसका अराइवल टाइम कितना है? फोर, तो इलेवन माइनस फोर करेंगे तो कितना आएगा? सेवन। अब कैलकुलेट करते हैं इसका वेटिंग टाइम। तो देखो वेटिंग टाइम का फॉर्मूला होता है T A T minus burst time. तो टी ए टी कितना है? फोर और माइनस बर्स्ट टाइम, तो कि-, कितना आया? जीरो आया। उसके बाद में टी ए टी कितना है? फोर्टीन और बर्स्ट टाइम है थ्री, तो वेटिंग टाइम कितना आया? इलेवन। उसके बाद में टी, पी थ्री प्रोसेस का टी ए टी है टेन और बर्स्ट टाइम है वन, तो टेन माइनस वन नाइन इसका वेटिंग टाइम आया। उसके बाद में पी फोर प्रोसेस का टी ए टी है सिक्स और बर्स्ट टाइम है फाइव, सिक्स माइनस फाइव वन, और पी फाइव प्रोसेस का टी ए टी है सेवन और बर्स्ट टाइम है टू, इसका वेटिंग टाइम आएगा फाइव। तो अब अगर क्वेश्चन में एवरेज टी ए टी या एवरेज डब्ल्यू वेटिंग टाइम निकालने को बोलते हैं, इनका ऐड करके डिवाइडेड बाय फाइव कर देंगे। तो ये जो हमने कैलकुलेट किया प्रायोरिटी शेड्यूलिंग को, ये था नॉन प्रीमिटिव मोड के अंदर। अब हम बात करते हैं शेड्यूलिंग एल्गोरिथम के प्रिमिटिव मोड के बारे में। अब हम देखते हैं शेड्यूलिंग एल्गोरिथम का प्रिमिटिव मोड। तो इसमें फाइव प्रोसेस है, अराइवल टाइम, बर्स्ट टाइम और प्रायोरिटी इसमें गिवन है। तो उसको सबसे पहले बनाते हैं गैंट चार्ट। क्या हुआ, जीरो सेकेंड पे प्रोसेस आई पी वन। जब पी वन प्रोसेस आई उसके बाद में ये वन एक सेकेंड तक ये एग्जीक्यूट हुई और जैसे ये वन सेकेंड पे तक एग्जीक्यूट हुई तो क्या होगा, पी टू प्रोसेस आई। पी टू प्रोसेस की प्रायोरिटी कितनी है, थ्री है। तो इसमें हमने देखा था जिसकी ज़्यादा ज़्यादा नंबर होगा वो प्रायोरिटी ज़्यादा होगी। तो यहाँ पे पी वन की ना प्रायोरिटी है टू और P three P two P two की प्रायोरिटी है थ्री। तो हाईएस्ट प्रायोरिटी की प्रोसेस है। तो पी वन वन सेकेंड तक एग्जीक्यूट हुई। एग्जीक्यूट होने के बाद में क्या हुआ, हाईएस्ट प्रायोरिटी की प्रोसेस आ गई। तो पी वन अब क्या होगा, प्रिएम्प्ट हो जाएगा। अब कौन सा एग्जीक्यूट होगा, कौन सी process, P two process execute होगी क्योंकि वो हाईएस्ट प्रायोरिटी की है। तो जब पी टू प्रोसेस भी वन सेकेंड तक एग्जीक्यूट हुई, वन सेकेंड के एग्जीक्यूट होने के बाद में देखो पी टू जो पी थ्री प्रोसेस है टू सेकेंड पर हाईएस्ट प्रायोरिटी की प्रोसेस आ गई। फिर क्या होगा, जो पी टू प्रोसेस है वो भी क्या होगा, एक सेकेंड तक एग्जीक्यूट होने के बाद में प्रिएम्प्ट हो जाएगी और कौन सी एग्जीक्यूट होगी, पी थ्री प्रोसेस एग्जीक्यूट होगी। पी थ्री प्रोसेस भी एक सेकेंड तक एग्जीक्यूट हुई। एक सेकेंड के एग्जीक्यूट होने के बाद में पी थ्री क्या हो गया, फिनिश हो गई, कंप्लीट हो गई। उसके बाद में थ्री सेकेंड पे कौन सी प्रोसेस आई, पी फोर प्रोसेस आई। पी फोर प्रोसेस की प्रायोरिटी कितनी है, हाईएस्ट प्रायोरिटी है। तो पी फोर प्रोसेस एग्जीक्यूट हुई एक सेकंड तक। उसके बाद में पी ना फोर सेकंड पे देखो पी फाइव प्रोसेस आई और उसकी प्रायोरिटी कितनी है, फाइव है। दोनों इक्वल प्रायोरिटी के हैं, दोनों क्या है, इक्वल प्रायोरिटी के हैं। तो लेकिन अभी पी फोर प्रोसेस है ना प्रिएम्प्ट नहीं होगी क्योंकि दोनों की प्रायोरिटी क्या है, इक्वल है। और ये कितनी देर तक एग्जीक्यूट होगी, फाइव बर्स्ट टाइम तक। एट सेकेंड तक एग्जीक्यूट होने के बाद में कौन सी प्रोसेस एग्जीक्यूट होगी, अब पी फाइव प्रोसेस एग्जीक्यूट होगी। उसका बर्स्ट टाइम कितना है, टू। तो ये हाईएस्ट प्रायोरिटी की प्रोसेस एग्जीक्यूट हो गई, ये एग्जीक्यूट हो चुकी है और ये एग्जीक्यूट हो चुकी है। उसके बाद में दो प्रोसेस बची हुई है, पी वन प्रोसेस और P two process. P one बचा हुआ है थ्री सेकंड के लिए और पी टू बचा हुआ है टू सेकंड के लिए। पी वन की प्रायोरिटी है टू और पी थ्री की प्रायोरिटी है थ्री। तो हाईएस्ट प्रायोरिटी कौन सी है अब इसके अंदर, पी टू है। तो अब कौन सा एग्जीक्यूट होगा, पी टू एग्जीक्यूट होगा कितनी देर के लिए, टू सेकंड के लिए। और उसके बाद में पी वन एग्जीक्यूट होगा कितनी देर के लिए, थ्री सेकंड के लिए, फिफ्टीन। तो इसमें क्या हुआ, जैसे जैसे हाईएस्ट प्रायोरिटी की प्रोसेस आती गई तो जो रनिंग प्रोसेस है वो क्या होती गई, प्रिएम्प्ट होती गई। अब हम बात करते हैं इसके टर्न अराउंड टाइम की और वेटिंग टाइम की। तो टर्न अराउंड टाइम कैसे निकालेंगे, completion time minus arrival time. तो पी वन प्रोसेस है, पी वन प्रोसेस का कंप्लीशन टाइम कितना है, फिफ्टीन, और अराइवल टाइम कितना है इसका, जीरो। तो टर्न अराउंड टाइम कितना आ गया, फिफ्टीन आ गया। उसके बाद में जो पी टू प्रोसेस है उसका कंप्लीशन टाइम कितना है यहाँ पे, ट्वेल्व। तो ट्वेल्व माइनस और अराइवल टाइम कितना है पी टू का, वन।
इलेवन। ऐसे ही पी थ्री है, पी थ्री प्रोसेस का कंप्लीशन टाइम कितना है यहाँ पे? थ्री माइनस और अराइवल टाइम कितना है? टू, टी ए टी कितना आ गया? वन आ गया। ऐसे ही पी फोर प्रोसेस का कंप्लीशन टाइम कितना है? एट और अराइवल टाइम कितना है? थ्री, तो फाइव आ गया इसका टी ए टी। उसके बाद में पी फाइव प्रोसेस का कंप्लीशन टाइम है टेन और अराइवल टाइम है फोर, तो टी ए टी आ गया सिक्स। अब निकालते हैं वेटिंग टाइम। वेटिंग टाइम का फॉर्मूला होता है T A T minus burst time. T A T minus burst time होता है इसका वेटिंग टाइम का फॉर्मूला। तो टी ए टी कितना है? फिफ्टीन माइनस बर्स्ट टाइम कितना होगा? फोर, इलेवन। उसके बाद में इलेवन माइनस थ्री एट, उसके बाद में one minus one zero, five minus five zero और सिक्स माइनस टू फोर। ये निकल गया इसके वेटिंग टाइम। तो हमने देखा इसका गैंट चार्ट प्रिमिटिव मोड के अंदर। तो ये था कॉन्सेप्ट प्रायोरिटी शेड्यूलिंग का। अब हम प्रायोरिटी शेड्यूलिंग के एडवांटेजेस की बात करते हैं। तो इसके एडवांटेज क्या है? पहली एडवांटेज ये है कि यह ईजी टू यूज़ है, ये शेड्यूलिंग एल्गोरिथम कैसी है? ईजी टू यूज़ है। और दूसरी क्या है कि दूसरी एडवांटेज ये बोलती है कि जो प्रोसेस जिनकी की प्रायोरिटी हाई है उनको क्या करना पड़ेगा? वेट नहीं करना पड़ता है एग्जीक्यूट होने के लिए। या फिर हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि जिन भी प्रोसेस की प्रायोरिटी हाई होती है उनको अपने आप को एग्जीक्यूट करने के लिए वेट नहीं करना पड़ता है। तो इसकी क्या है? एडवांटेज है। अब हम बात करते हैं प्रायोरिटी शेड्यूलिंग की डिसएडवांटेज की। जो शेड्यूलिंग एल्गोरिथम है उसके अगर हम डिसएडवांटेज की बात करें तो उसके डिसएडवांटेज में मेजर डिसएडवांटेज क्या है? इनडेफिनेट ब्लॉकिंग, और इसको क्या बोलते हैं? स्टारवेशन भी बोलते हैं। इसका मतलब क्या होता है कि जैसे कि जो भी हाई प्रायोरिटी की प्रोसेस है वो क्या कर रही है, सीपीयू में बहुत ज़्यादा टाइम ले रही है, उसका जो बर्स्ट टाइम है हाई प्रायोरिटी के प्रोसेस का वो ज़्यादा है। तो जितने भी लो प्रायोरिटी के प्रोसेस होगी ना उनको वेट करना पड़ेगा, और कब तक वेट करना पड़ेगा? जब तक कि हाई प्रायोरिटी की प्रोसेस एग्जीक्यूट नहीं हो जाती। तो सारी जितने भी लो प्रायोरिटी के प्रोसेस है ना वो स्टाफ करेगी सीपीयू के टाइम के लिए, और वो कब तक है ना पोस्टपोन्ड हो जाएगी, एक इनडेफिनेट टाइम के लिए पोस्टपोन्ड हो जाएगी। उसको क्या बोलते हैं? इनडेफिनेट ब्लॉकिंग बोलते हैं। और हम ये भी बोल सकते हैं कि जितने भी लो प्रायोरिटी की जो प्रोसेस है ना उनका जो भी, उनका जो वेटिंग टाइम है वो क्या हो गया? इनडेफिनेट हो गया, ठीक है। और इस ब्लॉकिंग का मतलब क्या होता है? जो भी प्रोसेस होती है उसको हम ब्लॉक कब बोलते हैं कि जो प्रोसेस है, सपोज प्रोसेस है ये कहाँ पे रखी हुई है? रेडी क्यू के अंदर रखी हुई है, रेडी क्यू के अंदर रखी हुई है कि रन होने के लिए, लेकिन ये सीपीयू के टाइम का है ना वेट कर रही है, अभी भी सीपीयू का टाइम है ना इसको नहीं मिल रहा, और सीपीयू किसको एग्जीक्यूट कर रही है? दूसरे प्रोसेस को, जिसकी कि क्या है, प्रायोरिटी हाई है। तो पी वन प्रोसेस को क्या बोलेंगे? ब्लॉक प्रोसेस बोलेंगे। तो हम ये बोल सकते हैं कि कोई भी जो हाई प्रायोरिटी के जो भी नई प्रोसेस अगर रेडी क्यू में बार बार आती रहेगी तो जो, जो लो प्रायोरिटी के प्रोसेस है ना उसको एक इंडेफिनेट टाइम के लिए वेट करना पड़ता है। उस ये प्रॉब्लम होती है प्रायोरिटी शेड्यूलिंग के अंदर ये क्या है, इंडेफिनिट ब्लॉकिंग या फिर स्टार्वेशन की प्रॉब्लम होती है जो कि लो प्रायोरिटी प्रोसेस को फेस करनी पड़ती है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है इंडेफिनिट ब्लॉकिंग या फिर स्टार्वेशन का? इसका सॉल्यूशन का नाम है एजिंग। तो ये जो इंडेफिनिट ब्लॉकिंग या फिर स्टार्वेशन की जो प्रॉब्लम है ना, इसका जो सॉल्यूशन होता है उस सॉल्यूशन को बोला जाता है एजिंग। ठीक है, इस एजिंग का मतलब क्या होता है कि जो भी लो प्रायोरिटी की जितनी भी प्रोसेस है ना, उनका जो जितनी भी लो प्रायोरिटी की जो प्रोसेस है जो कि वेट कर रही है सिस्टम में बहुत लंबे समय के लिए, उनकी जो प्रायोरिटी है ना उनको धीरे धीरे करके बढ़ाना, यानी कि अगर किसी की प्रायोरिटी है ना टू है, है ना, तो उसकी प्रायोरिटी को धीरे धीरे करके पंद्रह मिनट के बाद में या बीस मिनट के बाद में टू से थ्री कर देना, हायर प्रायोरिटी के अंदर लेकर के आना। तो ये कॉन्सेप्ट कहलाता है एजिंग का। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। Thank you.